नमस्कार, Competition Community के कॉम्प्रिहेंसिव current affairs प्रोग्राम में मैं आपको खास करता हूं एक बार फिर से आप सभी का स्वागत। मोर चुंदी एंटीना कस खड़े हो गए, अब ठीक है। चलो तो बिना टाइम को वेस्ट करे क्या करते हैं, तो देखो पिछला जो वीडियो था उसमें ना मैं पहले तो येलो कलर यूज़ करूँगा यार। एक से लेकर पंद्रह सितंबर तक के जो बहुत इंपॉर्टेंट current affairs थे उनका क्या कर लिया था हम लोगों ने, एनालिसिस कर लिया था। और इस वीडियो के माध्यम से क्या करने वाले हैं, तो सोलह से बाईस तारीख तक के जो current affairs रहे हैं इंपॉर्टेंट, उनको अपन एनालाइज कर लेंगे, दोनों ही प्री और मेंस दोनों के पॉइंट ऑफ व्यू से देख लेंगे। तो टाइम को वेस्ट किए बिना आ जाते हैं खाली स्लाइड पर, जहां पर मिलेंगे कौन, तो एक साहित्यकार। ठीक है, तो देखिए, तो एक छत्तीसगढ़ी गुरुदेव हैं, इनका क्लास कब होता है? सुबह। और हर क्लास जो है ना एकदम कैसा होता है, तो अपूर्व, पहले से एकदम बढ़िया अलग। क्लियर है? चलो, तो छत्तीसगढ़ पढ़ाने वाले गुरुदेव हैं, क्लास सुबह होती है और कैसे अपूर्व, जैसा पहले कभी हुआ ही नहीं। अब देखते जाना, छत्तीसगढ़ यहाँ से छत्तीसगढ़ी भाषा का उद्विकास, फिर है छत्तीसगढ़ी गीति गुच्छा। देव से याद रखना, ये साहित्यकार का नाम है डॉक्टर नरेंद्र देव वर्मा। गुरु से इनकी रचना है मोला गुरु बनई लेते। सुबह से एक रचना सुबह की तलाश, और अपूर्व से एक रचना है अपूर्वा। क्लियर? तो कोड क्या रखना है, छत्तीसगढ़ के गुरुदेव, क्लास सुबह होती है और हर क्लास एकदम अपूर्व होती है। तो गुरुदेव में देव से डॉक्टर नरेंद्र देव वर्मा कौन हो गए, तो हो गए अपने ये साहित्यकार जी। अब इनकी रचनाएं क्या क्या हैं, तो देखना, छत्तीसगढ़ जो शब्द है इससे छत्तीसगढ़ी भाषा का उद्विकास, उसके बाद छत्तीसगढ़ी गीति गुच्छा, गुरु से मोरा गुल, मोला गुरु बने लेते, सुबह से क्या है सुबह की तलाश, अपूर्व से क्या है अपूर्वा। एक बात और ध्यान रखना है, हम लोग का जो राजकीय गीत है, स्टेट सॉन्ग है, कौन सा, अरपा पैरी के धार, महानदी है पार, वही वाला।
तो अरपा पैरी के धार ये जो सॉन्ग है ना, इसको कंपोज भी किसने किया है या किन्होंने किया हुआ है, तो डॉक्टर नरेंद्र देव वर्मा जी ने किया हुआ है। क्लियर। तो यहाँ पर हो गए अपने साहित्यकार। अब लास्ट जो वीडियो है उसमें से जो क्वेश्चंस मैंने दिया था उसके आंसर्स देख लेते हैं। अगस्त दो हज़ार बाईस छत्तीसगढ़ में बेरोजगारी दर क्या थी? पॉइंट फोर। आंसर याद आना चाहिए आप लोग को। अगला क्या था, मेरी पॉलिसी मेरे हाथ कार्यक्रम की शुरुआत किसने की थी? तो कृषि मंत्री जी ने की थी। तो ना लखमा जी कृषि मंत्री हैं, ना उमेश पटेल जी हैं, ना भूपेश बघेल जी हैं। <clears throat> कौन है? रविंद्र चौबे जी। यार आंसर ध्यान होगा कि नहीं। उसके बाद स्कूल शिक्षा विभाग बालवाड़ी योजना किस आयु के बच्चों के लिए शुरू की गई है? तो पाँच से छः, ये भी अपन देखे थे। और इसके बाद लास्ट क्वेश्चन क्या था, नौ सितंबर दो हज़ार बाईस कितने नए जिलों का लोकार्पण हुआ? दो। <clears throat> ध्यान होना चाहिए, एम सी बी था और क्या था, शक्ति, मनेन्द्रगढ़, चिरमिरी, भरतपुर और शक्ति। एक मिनट, मेरा गला बहुत खरखरा रहा है, एक घुट पानी पी लेता हूं मैं। <clears throat> चलिए शुरू करते हैं, ठीक है। हम्म international grand masters chess tournament जो है उन्नीस से अट्ठाईस सितंबर तक राजधानी रायपुर में हो रहा है। क्लियर है ये। सबसे पहले ना इसको मैं आपको प्री पॉइंट ऑफ व्यू से बताता हूँ कि प्री में क्या क्या हो सकता है। तो प्री जो है उसमें पूछेगा कि कब से कब तक, तो उन्नीस से अट्ठाईस सितंबर। क्लियर है कि नहीं। कहाँ हुआ, तो रायपुर। बहुत पूछ लिया तो क्या पूछेगा, कितने देश के खिलाड़ी शामिल हुए, तो पंद्रह, और कितने खिलाड़ी, तो पाँच सौ। क्लियर है कि नहीं? ठीक है भाई। कौन कौन शामिल हुआ, तो इसमें ध्यान रखना विश्वनाथ आनंद है, फिर विमेन एक ग्रैंड मास्टर कोनेरू हम्पी, और उसके अलावा Ramesh Shambhu, grand master Ramesh Shambhu. Clear है? तो इन तीनों का नाम ध्यान रख लेना। तो ये तो हो गया क्या प्री पॉइंट ऑफ व्यू से। अच्छा एक पॉइंट और, जो विजेता है उसको क्या मिलेगी, चीफ मिनिस्टर्स ट्रॉफी मिलेगी, ये ठीक है। आयोजन किसने किया है, क्लियर है कि नहीं? तो आयोजन जो छत्तीसगढ़ सरकार का खेल एवं युवा कल्याण विभाग, मतलब हम लोग का जो स्पोर्ट्स और यूथ वेलफेयर वाला जो डिपार्टमेंट है वो। उसके बाद ऑल इंडिया चेस फेडरेशन, अखिल भारतीय शतरंज महासंघ और छत्तीसगढ़ ओलंपिक एसोसिएशन, सब लोग मिलके क्या किए हैं, इस टूर्नामेंट को आयोजित करने के लिए काम कर रहे हैं। क्लियर? तो प्री में क्या क्या हो सकता है, कब, जो कि सबसे ज़्यादा चांस है आने का, तो उन्नीस सौ अट्ठाईस। सेकंड सबसे ज़्यादा चांस आने का क्या है, रायपुर। क्लियर?
थर्ड, अगर थोड़ा डिटेल में पूछना चाहे तो आपसे पूछेगा कि आयोजन कौन कौन करवाए, ठीक है। उसके बाद और डिटेल में एकदम जाना चाहे, मान लो आपको एक क्वेश्चन दे दे कि स्टेटमेंट्स के फॉर्म में और पूछे कौन सही कौन गलत, तब ये आएंगे कि कितने देश, कितने खिलाड़ी और कौन कौन शामिल हुआ। क्लियर है ये? ठीक है। तो प्री में तो इतनी चीजें आपको ध्यान में रखनी है। अब थोड़ा सा क्या करते हैं अपन मेंस की तरफ फोकस करते हैं। मेंस के लिए मैं येलो कलर लेता हूं कि मेंस में कहाँ से क्वेश्चन आ जाएगा। तो सबसे पहले समझिएगा, पेपर नंबर सेवन जो है आपको पता है उसमें स्पोर्ट्स इवेंट्स हैं। क्लियर? ठीक है भाई। अब सीधा सीधा इसमें से तो क्वेश्चन नहीं आएगा, बट इससे रिलेटेड जरूर आ सकता है। अच्छा, अब ये टूर्नामेंट कहाँ होने वाला है तो Raipur देख लिए, कब होने वाला है तो उन्नीस से अट्ठाईस सितंबर, ये भी देख लिए। क्लियर है कि नहीं? पंद्रह देश के पाँच सौ खिलाड़ी शामिल होंगे। इंपॉर्टेंट कौन कौन है तो अपने यहाँ से विश्वनाथ आनंद ग्रैंड मास्टर हैं, उसके बाद विमेन ग्रैंड मास्टर है कोनेरू हम्पी, और इसके अलावा रामेश शंभू शामिल होंगे। ठीक है भाई, अब समझते जाना। बेसिकली हमारे देश में जितने भी रेटेड खिलाड़ी खिलाड़ी हैं चेस के, वो लोग अपनी क्या कर सकते हैं, रेटिंग सुधार सकते हैं, जिनसे उनकी क्या होगी, रैंकिंग सुधर जाएगी। इसके अलावा ये लोग क्या कर सकेंगे, जी एम और I am ये नॉर्म्स पा सकेंगे, ग्रैंड मास्टर और इंटरनेशनल मास्टर। तो देखिए चेस में ना ग्रैंड मास्टर जो है और उसी के जस्ट नीचे ये टाइटल आता है इंटरनेशनल मास्टर। तो ग्रैंड मास्टर, इंटरनेशनल मास्टर, ये आपको ना पेपर सेवन में थर्टी वर्ड्स में पूछ लेगा कि ग्रैंड मास्टर्स, इंटरनेशनल मास्टर्स जो है ये किस खेल से संबंधित है या ये क्या होता है। क्लियर है कि नहीं? तो थर्टी वर्ड्स में इससे रिलेटेड सीधा पेपर सेवन में क्या आ जाएगा, क्वेश्चन आ जाएगा। तो लोगों के पास मौका होगा कि अपने आप को ग्रैंड मास्टर बना ले या इंटरनेशनल मास्टर बना ले। अब कैसे बनते हैं तो ध्यान रखना, आपके नॉलेज के लिए बता देता हूँ, और चेक, और इसका पी एस सी का एकदम दिमाग खराब रहा तो क्वेश्चन पूछ भी देगा। जैसे फुटबॉल में येलो कार्ड पूछ दिया था ना, वैसे ही पूछ देगा कि ग्रैंड मास्टर और इंटरनेशनल मास्टर जो है उसको बनने के लिए क्या प्रक्रिया है, कैसे बनते हैं। तो सबसे पहले इंटरनेशनल मास्टर के लिए बताता हूँ और उसके बाद फिर बताऊंगा ग्रैंड मास्टर के लिए। तो अगर इंटरनेशनल मास्टर बनना है तो टूर्नामेंट में कम से कम आपको नौ राउंड खेलने होंगे। कितने राउंड खेलने होंगे? नौ। और प्रत्येक राउंड जो है कम से कम होना चाहिए कितने मिनट का? नब्बे मिनट का। समझ में आया? तो कितने राउंड खेलने होंगे टूर्नामेंट में? कम से कम नौ राउंड। प्रत्येक राउंड होना चाहिए कम से कम कितने मिनट का? नब्बे मिनट का। फिर आपका परफॉर्मेंस रेटिंग, मतलब एक तरीके से पॉइंट मान लो, कम से कम होना चाहिए चौबीस सौ पचास, चौबीस सौ पचास पॉइंट आपका होना चाहिए। तो नौ राउंड कम से कम, हर राउंड नब्बे मिनट का, तो मिनिमम नब्बे मिनट का हर राउंड ना, एक नहीं, सबको मिला नहीं, हर एक कम से कम नब्बे मिनट्स का, ठीक है। परफॉर्मेंस रेटिंग कितना होना चाहिए? चौबीस पचास। क्लियर। अब ये राउंड खेलोगे मतलब आपका कोई ओपोनेंट होगा कि नहीं, तो आपके कम से कम एक बटे तीन ओपोनेंट जो है वो खुद इंटरनेशनल मास्टर हो या ग्रैंड मास्टर हो। और ये जो ओपोनेंट इतने सारे आप खेले, ये लोग कम से कम तीन अलग अलग कंट्रीज या देश से हों। तो इतना सब अगर अचीव कर लोगे, कम से कम नौ राउंड खेल लोगे, कम से कम हर राउंड नब्बे मिनट का होगा, आपका रेटिंग चौबीस पचास हो गया, कम से कम एक बटे तीन आपके जो ओपोनेंट्स रहे वो इंटरनेशनल मास्टर रहे या ग्रैंड मास्टर रहे, और कम से कम ये लोग तीन अलग अलग देश से रहे, तब आप क्या बनोगे? International master. और ग्रैंड मास्टर में क्या है, तो सब सही है, मतलब सब सेम है, सही क्या, नौ राउंड नब्बे मिनट, क्लियर है। लेकिन यहाँ पर रेटिंग जो है हो जाता है छब्बीस सौ, तो कम से कम रेटिंग कितना चाहिए? छब्बीस सौ चाहिए। और उसके बाद आपके ओपोनेंट एक बटे तीन कम से कम ग्रैंड मास्टर ही होने चाहिए। क्या होने चाहिए? ग्रैंड मास्टर ही होने चाहिए। यहाँ पर या तो इंटरनेशनल मास्टर हो या ग्रैंड मास्टर हो, ऐसा था नहीं, एक बटे तीन क्या होने चाहिए? ग्रैंड मास्टर ही होने चाहिए। और ये लोग कम से कम तीन कंट्रीज या तीन देश के होने चाहिए। समझ में आया? तो इतना क्राइटेरिया फुलफिल करोगे तो ग्रैंड मास्टर बनोगे। समझ में आया? तो ग्रैंड मास्टर जो है ना, उसी टाइटल के जस्ट नीचे क्या आता है? International master. तो जब ये टूर्नामेंट Raipur में होगा तो लोगों के पास मौका रहेगा कि चेस में या तो अपनी रेटिंग सुधार लो, या तो क्या बन जाओ, ग्रैंड मास्टर बन जाओ या इंटरनेशनल मास्टर बन जाओ। अब ये तो नहीं पूछेगा कि Raipur में ये जो चेस टूर्नामेंट हुआ है इसका क्या उद्देश्य था करके, मेंस ये नहीं पूछेगा आपको। लेकिन हाँ, रिलेट करके स्पोर्ट्स एक्टिविटी में ये ज़रूर पूछ सकता है कि चेस में ग्रैंड मास्टर और इंटरनेशनल मास्टर ये क्या होते हैं, या ग्रैंड मास्टर का खिताब किसे दिया जाता है, इंटरनेशनल मास्टर का खिताब किसे दिया जाता है। तो थर्टी थर्टी वर्ड्स में ऐसे क्वेश्चन छोटे छोटे आप देखना स्पोर्ट्स में से। अभी जस्ट मैं देख रहा था तो मैंने देखा येलो कार्ड पूछा हुआ था एक बार, क्लियर है? तो ध्यान में रखना आप, क्लियर। तो ऐसे क्वेश्चंस पूछ सकते हैं, ठीक। तो हमने क्या किया, इस टॉपिक को पूरा एनालिसिस कर लिया प्री और मेंस पॉइंट ऑफ व्यू से कि कब हुआ, कहाँ हो रहा है, कौन कौन पार्टिसिपेट कर रहा है, उसमें इंपॉर्टेंट कौन कौन है, क्या क्या हो सकता है टूर्नामेंट में, क्लियर है। जीतने वाले को क्या मिलेगा, तो छत्तीसगढ़ चीफ मिनिस्टर ट्रॉफी मिलेगी, ठीक है ना। इसके अलावा कुछ नगद राशि, इसके बिना कहाँ काम चलेगा, नगद नारायण के बिना। और नेक्स्ट कौन कौन करा रहा है इसको भी अपन देख लिए। चलिए अब नेक्स्ट आ जाते हैं अपन। तो छत्तीसगढ़ में पहली बार क्या होने वाला है, बैडमिंटन का इंटरनेशनल मुकाबला होने वाला है। ये कब होगा भाई, तो ये होगा बीस से पच्चीस सितंबर के बीच में। तो बीस से पच्चीस सितंबर तक चलेगा ये, क्लियर है।
तो मुख्यमंत्री ट्रॉफी इंडियन इंटरनेशनल चैलेंज दो हज़ार बाईस, समझ में आया क्या नाम है? Chief Minister's trophy India international challenge दो हज़ार बाईस। इसमें बारह देश के कितने लोग, साढ़े पाँच सौ खिलाड़ी क्या करेंगे, पार्टिसिपेट करेंगे। क्लियर है? कहाँ होगा? तो जो अपना कैपिटल है, वैसे तो कैपिटल नवा रायपुर है, लेकिन अभी रायपुर है मान लो, ठीक है। तो उसमें मोवा में क्या है, एक आई स्पोर्ट्स बैडमिंटन अरेना है, समझ में आया? तो मोवा में आई स्पोर्ट्स बैडमिंटन अरीना है, वहां पर किया जाएगा। जो जीतेगा उसे क्या मिलने वाला है, पंद्रह हजार यू एस डी, पंद्रह हजार यू एस डॉलर जो है विजेता को मिलने वाला है। तो ध्यान रखना, एक तो चेस का मुकाबला हो रहा है, दूसरा किसका हो रहा है, बैडमिंटन। क्लियर है? अच्छा, अगर थोड़ा सा अपन इस टॉपिक को देखें तो प्री पॉइंट ऑफ व्यू से ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। कब से कब, एक टूर्नामेंट का नाम ज़रूरी है याद रखना, तभी तो पता लगेगा ना कि कब से कब तक टूर्नामेंट हुआ है। इसके बाद कहाँ हुआ है, तो रायपुर, या बहुत डिटेल पूछ दिया तो अरीना का नाम भी पूछ सकता है। क्लियर है ये? तो चलिए, ये टॉपिक इतना ही था, थोड़ा सा छोटा है। अब ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक आ गया। चलिए, तो राज्य में क्या हो रहा है, स्टेट में उड़द, इंग्लिश में क्या बोलते हैं, ब्लैक ग्राम, मूंग ग्रीन ग्राम, अरहर पिजन पीस बोलते हैं। इनका ना समर्थन मूल्य, सपोर्ट प्राइस पर क्या किया जा रहा है, खरीदी किया जाएगा और इसकी तैयारियां जोर शोर से चल रही हैं। अब डेट पहले याद रखना, तो मूंग और उड़द की जो खरीदी है ये सत्रह अक्टूबर से लेके सोलह दिसंबर तक चलेगी। सेवनटीन्थ ऑफ अक्टूबर से लेके सोलह दिसंबर, ठीक है। अरहर तेरह मार्च से लेके बारह मई, तो अगला वर्ष आ जाएगा टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री। तो ये एक तो बेसिक फैक्ट है। अब किसके तहत, किस योजना के तहत ये खरीदी हो रही है, तो पी एम आशा अभियान। क्लियर है? थोड़ा सा इसको मैं बताऊं आप लोग को, यस। तो पी एम आशा ये जो अभियान है ना, प्राइम मिनिस्टर अन्नदाता आय संरक्षण अभियान इसका पूरा नाम है, प्रधानमंत्री अन्नदाता आय संरक्षण अभियान। इसको ना यूनियन बजट दो हज़ार अठारह में पहली बार लाया गया था। यूनियन बजट दो हज़ार अठारह में पेश किया गया, प्रेजेंट किया गया। किस लिए? ताकि जो किसान हैं, फार्मर्स हैं, उनको अपने उपज या प्रोड्यूस का क्या मिल सके, सही मूल्य या एक फेयर प्राइस मिल सके। क्लियर? तो ये थर्टी वर्ड्स में सीधा आपको पेपर नंबर फाइव में पूछ सकता है कि प्रधानमंत्री आशा योजना क्या है, तो बताइएगा अन्नदाता आय संरक्षण अभियान पूरा नाम है ये। क्लियर है? यूनियन बजट दो हज़ार अठारह में प्रेजेंट किया गया। ऑब्जेक्टिव क्या है, इसका उद्देश्य है तो जो किसान है उनको उनके उपज का क्या करना, प्रोड्यूस का सही मूल्य या फेयर प्राइस दिलाना। और इसी योजना के तहत अभी अपन ने देखा कि तैयारियां हो रही हैं किसकी किसकी खरीदी की, तो उड़द है, मूंग है और क्या है, अरहर। क्लियर है? तो ध्यान रखना ये जो ग्राम फैमिली है उड़द और मूंग, इसको अपन अक्टूबर से दिसंबर खरीद रहे हैं, सत्रह अक्टूबर से लेकर सोलह दिसंबर। और अरहर ये अलग फैमिली है, पिजन पीस, वैसे सब दलहन है लेकिन नाम से जी, ठीक। तो पिजन पीस जो है उसको हम मार्च से मई खरीदेंगे, तेरह से बारह। क्लियर है? तो जब आप लोग प्री दोगे तो याद रखना उड़द और मूंग को खरीदना है, और जब मेंस देने की बारी आएगा मई बारी वाला टाइम, तब क्या खरीदना है, अरहर खरीदना है। क्लियर है? ठीक है। तो पहला इंपॉर्टेंट चीज़ क्या हो जाता है मेंस पॉइंट ऑफ व्यू से ध्यान रखना, ये जो अभियान है ये आपको पूछ देगा पेपर फाइव में थर्टी वर्ड्स में। प्री पॉइंट ऑफ व्यू से डेट इंपॉर्टेंट हो जाते हैं कि मूंग उड़द तो सत्रह अक्टूबर से सोलह दिसंबर और अरहर जो है वो तेरह मार्च से लेके बारह मई। क्लियर है कि नहीं? अच्छा, अब नेक्स्ट इंपॉर्टेंट प्री का फैक्ट जो होता है वो क्या है, कितना वैल्यू है भैया एम एस पी का। तो मूंग उड़द जो पहले खरीदे जाएंगे sixty six hundred rupees per quintal, और अरहर जो कि बाद में खरीदा जाएगा seventy seven fifty five rupees per quintal. तो छियासठ सौ पहले, सतहत्तर पचहत्तर वाला जो है वो बाद में। क्लियर है ये? ठीक है। अब बेसिकली किया क्या गया है, हमारा जो स्टेट है उसमें ये जो हम खरीदारी सरकार करने वाली है उसके लिए मंडी शुल्क और कृषक कल्याण शुल्क जो है इसको माफ़ कर दिया गया है। तो बेसिकली दलहन पर देखोगे ना, पल्सेस पे, तो कृषि कल्याण पॉइंट फाइव परसेंट और मंडी शुल्क वन परसेंट लेती थी गवर्नमेंट। तो एट the and जो बेचने जाएगा उसी की जेब से पैसा जाएगा ना, तो कृषकों के जेब से जाएगा। तो किस सरकार ने क्या कहा है कि ये जो शुल्क है इसको भी हम लोग क्या कर देंगे, माफ़ कर देंगे। तो किसान को एक्स्ट्रा ये जो शुल्क है या एक तरीके से कह दूं फी जो है, ये फी नहीं देना पड़ेगा। नहीं तो किसान क्या सोचेगा, फालतू फी देना पड़ता है, उससे अच्छा क्या करते हैं, अगर मार्केट में सही भाव मिल रहा है तो मार्केट में बेच देते हैं, ले जाना पड़ेगा, फी पटाना पड़ेगा, उससे अच्छा हटाओ, क्या करते हैं बाहर बेच देते हैं। तो किसानों को प्रोत्साहित करने के लिए और उन्हें क्या करने के लिए, प्रमोट करने के लिए कि आ जाओ भाई चलो हमारे यहाँ बेचो, कोई दिक्कत नहीं, जितना फ़ी है, जो कृषक कल्याण फ़ी है और जो मंडी फ़ी है दलहन के लिए जो सरकार ले रही है उसको क्या कर देंगे हम, माफ़ कर देंगे। क्लियर है कि नहीं? ठीक है। अब ये जो खरीदी करने वाले हैं सरकार, तो इसको क्या करेंगे, रखने के लिए वेयर हाउसिंग की व्यवस्था चाहिए। तो वेयर हाउसिंग के लिए क्या किया गया है, तो हमारे राज्य के बीस जो वेयर हाउस हैं, गोदाम, ठीक, उनको चयनित किया गया है। क्लियर है कि नहीं? ठीक है, तो ये थोड़ा सा एनालिसिस हो गया। पहले कुछ हम फैक्ट देख लिए कि कब बिकेगा, कितने में बिकेगा, उसके बाद देख लिए कि कौन सी फी को माफ़ किया गया है। क्लियर है कि नहीं? अच्छा, इसके बाद देखिए रखने क्या व्यवस्था है, तो बीस जिले में वेयर हाउसिंग के लिए जो गोदाम है उसको क्या किया गया है, सिलेक्ट करके चयनित करके रखा गया है। ठीक है, अब कृषि उत्पादन के जो आयुक्त हैं, कमिश्नर साहब, agriculture produce doctor Kamalpreet Singh, उन्होंने कृषि विभाग एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट के जितने अधिकारी हैं ना, उनको क्या कहा है कि राज्य में मूंग, उड़द और अरहर अरहर जो है इसकी खेती करने वाले जो किसान हैं उनको क्या किया जाए, एकीकृत किसान पोर्टल जो है उसमें क्या कराया जाए, पंजीयन कराया जाए, ताकि इससे जुड़ी जितनी भी चीज़ें हों उनका लाभ जो है किसानों तक क्या हो, डायरेक्टली पहुंच सके। क्लियर है कि नहीं? ठीक है भाई, तो ये तो हमने थोड़ा सा प्री पॉइंट ऑफ व्यू से देखा। अब मेंस पॉइंट ऑफ व्यू से, तो मेंस पॉइंट ऑफ व्यू से ना सीधा अगर ऐसे में कृषि से संबंधित, एग्रीकल्चर से संबंधित अगर कोई भी ऐसे आ जाए तो आप इस फैक्ट को सीधा यूज़ कर सकते हो कि अभी राज्य में क्या किया गया है, तो किसानों को और प्रोत्साहित करने के लिए उड़द, मूंग और अरहर जो बेचने वाले हैं उनके मंडी शुल्क, कृषक कल्याण शुल्क जो है उसको क्या कर दिया सरकार ने, माफ़ कर दिया करके। तो ये फैक्ट आपका सीधा ऐसे में क्या हो जाएगा, यूज़ हो जाएगा। ठीक है, चलिए अब नेक्स्ट देख लेते हैं। नेक्स्ट क्या है, एक नवंबर से हमारे राज्य में धान खरीदी हो रही है। लास्ट टाइम ये कब से चालू हुई थी, एक दिसंबर से चालू हुई थी और सात फरवरी तक चली थी, तो अभी एक नवंबर से स्टार्ट हो रही है। ठीक, बढ़िया बात है। किसान जिन्होंने क्या किया है इस बार, पंजीकरण, रजिस्ट्रेशन कराया है, पच्चीस लाख, पिछले बार चौबीस पॉइंट आठ छह लाख थे। ठीक है, अब ये लोग कितने हेक्टेयर का पंजीकरण कराए हैं कि लगभग इतने हेक्टेयर से धान बिकेगा, तो इस बार लगभग इकतीस लाख हेक्टेयर है, पिछले बार तीस पॉइंट एक लाख हेक्टेयर था। क्लियर है, तो मोटा मोटा वही है मान लो। ठीक, पिछले बार धान खरीदने के लिए कितने सेंटर्स बने थे, चौबीस सौ चौरासी इतने सेंटर्स बने थे। सबसे ज्यादा किस डिस्ट्रिक्ट से, तो राजनांदगांव डिस्ट्रिक्ट से, और लास्ट सबसे कम दंतेवाड़ा डिस्ट्रिक्ट से क्या हुआ था, धान खरीदी हुई थी। सबसे ज्यादा राजनांदगांव, सबसे कम जो है वो दंतेवाड़ा। क्लियर है कि नहीं? अभी ये जो पंजीकरण हो रहा है ये कब तक चलने वाला है? इकतीस अक्टूबर तक चलने वाला है। लास्ट ईयर प्री में क्वेश्चन भी आया था, सबसे ज़्यादा धान खरीदी कौन से ज़िले में? तो देखिए इस साल जो धान खरीदी स्टार्ट होगी एक नवंबर से, मोटा मोटा मान के चलो दिसंबर या वर्स्ट केस में शायद जनवरी भी चले जाए, तो आपके प्री से पहले प्रॉपर तो इसका डेटा आने वाला नहीं है। क्लियर है? तो इस बार आएगा ना तो राजनांदगांव लगा के आना मैक्सिमम, मिनिमम आएगा तो क्या लगा के आओगे? दंतेवाड़ा। क्लियर है कि नहीं? तो पिछले बार इस पिछले बार एक दिसंबर से स्टार्ट हुआ था, इस बार एक नवंबर से। देख लिए कितने किसानों ने रजिस्ट्रेशन इस बार कराया, तो लगभग पच्चीस, पिछले बार एग्जैक्ट में क्या था चौबीस पॉइंट आठ छह बराबर इकतीस लाख हेक्टेयर इतना एरिया रजिस्टर्ड है। पिछले बार तीस पॉइंट ज़ीरो, तीस पॉइंट ज़ीरो बोला, तीस पॉइंट एक लाख हेक्टेयर। क्लियर है? ये इतना था, ठीक। पिछले बार सेंटर्स कितने थे धान खरीदने के लिए? चौबीस सौ चौरासी, सबसे ज़्यादा राजनांदगांव और सबसे कम कहाँ से हुआ था? दंतेवाड़ा। तो इस बार प्री में अगर पूछेगा तो आपको राजनांदगांव लगाना है। क्लियर है कि नहीं? ठीक है भाई। रजिस्ट्रेशन कब तक चलेगा? तो थर्टी फर्स्ट अक्टूबर तक चलेगा। अब आप सभी को पता है कि हमारे यहाँ एम एस पी पर धान खरीदने के साथ साथ हम लोग क्या करते हैं, इनपुट सब्सिडी भी देते हैं। ठीक है। तो राजीव गांधी किसान न्याय योजना जो है इसके अंतर्गत आपको पता है कि प्रति एकड़ अलग अलग फसलों में नौ हज़ार से दस हज़ार रुपये तक की इनपुट सब्सिडी जो है वो किसानों को दी जाती है। इससे न सिर्फ किसानों की आय या इनकम में वृद्धि होती है बल्कि उनकी कैपेसिटी बढ़ जाती है ताकि वो कृषि क्षेत्र में निवेश या इन्वेस्टमेंट उसको बढ़ा सके और एज अ होल जो कृषि क्षेत्र है उसका हमारे जी एस डी पी में क्या हो, योगदान जो है वो क्या हो, बढ़ जाए। आपको पता होना चाहिए, कई बार ये फैक्ट आप लोग पढ़े होंगे पेपर में, छत्तीसगढ़ में लगभग अस्सी परसेंट, पचहत्तर से अस्सी परसेंट लोग जो हैं वो कृषि कार्यों से जुड़े हैं और जी एस डी पी में कृषि क्षेत्र जो है इसका अप्रॉक्सीमेटली देखोगे सत्रह अठारह सत्रह अठारह इतना योगदान रहता है। तो सोचो अस्सी परसेंट लोग जुड़े हैं और कितना योगदान है, सत्रह परसेंट, तो बहुत कम है। तो बेसिकली इसी को सुधारने के लिए ये जो योजना है ये चल रही है ताकि इनपुट सब्सिडी के माध्यम से किसानों की आय बढ़े, तो वो क्या कर सके और ज़्यादा इन्वेस्टमेंट कृषि क्षेत्र में करें और कृषि जो क्षेत्र है जी एस डी पी में क्या हो उसका योगदान बढ़े। क्लियर है? मेंस पॉइंट ऑफ व्यू से अगर आप देखें तो मेंस पॉइंट ऑफ व्यू से ये जो योजना मैंने बताई सीधा इसके उद्देश्य को पूछेगा थर्टी वर्ड्स में, तो प्लीज़ इस बात को ज़रूर लिखिएगा, जी एस डी पी में योगदान को बढ़ाना, किसानों का आय बढ़ाना ताकि वो और क्या कर सके, इन्वेस्टमेंट और कर सके। जब इन्वेस्टमेंट करेंगे तो कृषि क्षेत्र में क्या होगा, उत्पादकता प्रोडक्टिविटी बढ़ेगी, कृषि के अंतर्गत क्षेत्र या जो एरिया है वो भी बढ़ेगा। तो इतने सारी चीज़ों को उद्देश्य में लिखोगे आपका आंसर जो है बहुत शानदार दिखने वाला है। क्लियर है कि नहीं? और ये जो फैक्ट है ये आप सीधा ऐसे में यूज़ कर सकते हो।
अगर किसानों से संबंधित कोई ऐसे आया तो आप बता सकते हो कि सरकार खरीदी के लिए क्या कर रही है, इतने सेंटर्स बना रही है, इतने लोग हमारे यहाँ पर रजिस्टर्ड होते हैं, इतना एरिया रजिस्टर्ड है। क्लियर है कि नहीं? तो ये सारा चीज़ किस में आ जाएगा, आपके मेंस में काम आ जाने वाला है। चलो अब नेक्स्ट देख लेते हैं क्या है खाकी के रंग स्कूल के संग ये प्रोग्राम। इस प्रोग्राम जो है ना, इसका उद्देश्य या ऑब्जेक्टिव को समझने की कोशिश करते हैं। तो बेसिकली जो साइबर क्राइम है, साइबर अपराध है, इसके प्रति जो कॉमन मैन है, आमजन, इनको क्या करना, जागरूक करना। समझ में आया? और इसीलिए इस कार्यक्रम को चलाया जा रहा है। तो ये सीधा थर्टी वर्ड्स का एक आंसर हो गया पेपर नंबर फाइव का। आपको पूछेगा कि खाकी के रंग स्कूल के संग ये जो कार्यक्रम है इसका उद्देश्य क्या है, ऑब्जेक्टिव क्या है। क्लियर है? ठीक। दूसरा इस क्वेश्चन को क्या पूछ सकता है कि ये प्रोग्राम है क्या, तो आप बताना कि महासमुंद डिस्ट्रिक्ट पुलिस जो है वो इस प्रोग्राम को चला रही है, जिसका उद्देश्य या ऑब्जेक्टिव ये है। क्लियर है? ठीक। अब आगे हुआ क्या है, ये जो प्रोग्राम है इसको golden book of world records में शामिल किया गया है। ठीक है भाई। तो मात्र दो महीने में इस प्रोग्राम के माध्यम से ट्वेंटी थाउजेंड से अधिक स्कूल के जो बच्चे हैं ना, उनको साइबर क्राइम जो है उससे संबंधित बताया गया और कह लो कि उन्हें क्या बनाया गया, जागरूक बनाया गया। क्लियर है? तो अभियान का मकसद क्या है, ऑब्जेक्टिव क्या है, तो जो साइबर क्राइम है उसके प्रति लोगों को क्या करना, जागरूक बनाना। क्लियर है ये बात? ठीक है। और इस प्रोग्राम में क्या किया गया, दो महीने में ही ट्वेंटी थाउजेंड से ज़्यादा स्कूल के बच्चों को क्या किया गया, जागरूक बनाया गया। क्लियर है? और इसलिए अब इसे शामिल किया गया है किसमें, golden book of world record में। तो golden book of world record के जो एशिया हेड हैं डॉक्टर मनीष विश्नोई, इन्होंने, अब जिला में पुलिस का सबसे बड़ा अधिकारी कौन होता है, एस पी। तो महासमुंद पुलिस में जो एस पी साहब हैं, ठीक, एस पी महासमुंद श्री भोजराम पटेल जी, उनको क्या किया, सम्मानित किया। क्लियर है कि नहीं? अब बट ऑब्वियस सी बात है, बहुत अच्छा चीज़ है। तो हमारे जो मुख्यमंत्री हैं सी एम भूपेश बघेल जी, उन्होंने भी महासमुंद पुलिस को ये जो उन्होंने अचीवमेंट मिला है उनको या उपलब्धि मिली है उसके लिए क्या की, बहुत सारी बधाई दी, शुभकामनाएं दी। क्लियर है ये? ये तो मेंस पॉइंट ऑफ व्यू से हो गया। प्री पॉइंट ऑफ व्यू से पूछ सकता है कि ये जो कार्यक्रम है इसका संबंध किससे है, तीन चार स्टेटमेंट दे देगा, आपको लिखना है क्या या सही लगाना है क्या, साइबर अपराध के या साइबर क्राइम के खिलाफ जागरूकता फैलाना एक। सेकंड, किस जिले के पुलिस को मिला है। थर्ड क्वेश्चन बन सकता है कि golden book of world records में निम्न में से किन कार्यक्रमों को या किन प्रोग्राम्स को क्या किया गया है, इंक्लूड किया गया है, शामिल किया गया है। तो ऐसे क्वेश्चंस प्री और मेंस दोनों में बन सकते हैं इस टॉपिक से। चलिए अब आगे देख लेते हैं। तो हमारे यहाँ पर ये काफ़ी चल रहा है, अब ये बहुत ज़्यादा चलने वाला है, ठीक है। तो एक बेसिक मैं आप लोग को थोड़ा सा बता दे रहा हूँ कि अभी बेसिकली हुआ क्या है कि छत्तीसगढ़ का जो हाई कोर्ट है उसने पचास परसेंट से ज़्यादा जो रिजर्वेशन है उसको क्या बोला है, नॉन कॉन्स्टिट्यूशनल बोल दिया है, असंवैधानिक है, नॉन कॉन्स्टिट्यूशनल है। हमारे यहाँ पर लगभग कितना हो गया था, अट्ठावन परसेंट हो गया था रिजर्वेशन, ठीक है। अब इसको नॉन कॉन्स्टिट्यूशनल बोल दिया है। इसके बाद अब जो सरकारी नियुक्ति होगी या जो गवर्नमेंट जॉब्स निकलेंगी, पी एस सी भी और जो प्रोफेशनल कॉलेज हैं उन सब के एडमिशन पे आरक्षण कितना होगा, पचास परसेंट। क्लियर है। हो सकता है ये मामला सुप्रीम कोर्ट में जाए, चैलेंज किया जाए, लेकिन अभी तो कोर्ट ने कह दिया है कितना होगा, पचास परसेंट होगा। तो दो हज़ार बारह में जो बी जे पी की गवर्नमेंट थी उसने क्या किया था, हमारे यहाँ पर अनुसूचित जाति जो वर्ग है, क्लियर है, या एस सी जो है, इनका आरक्षण जो था सोलह, उसको घटाकर कितना कर दिया था, बारह। और एस टी अनुसूचित जनजाति बीस परसेंट से बढ़ाकर कितना कर दिया था, बत्तीस। तो सोलह से घटाकर बारह किया, बीस से बढ़ाकर बत्तीस किया एस टी का, एस सी का कम किया, एस टी का बढ़ा दिया, ओ बी सी का चौदह का चौदह रखा, और चार चार आठ और ये पाँच जोड़ दो हो गया अट्ठावन। तो इस प्रकार से आरक्षण कितना हो गया था, अट्ठावन। क्लियर है कि नहीं? ठीक है, तो अट्ठावन परसेंट हो गया था। और जो सुप्रीम कोर्ट का निर्देश है इससे ये क्या हो गया, उल्टा हो गया, ठीक है, पचास ज़्यादा नहीं करना है, अट्ठावन हो गया है। क्लियर है कि नहीं? ठीक। अब हाई कोर्ट ने सरकार को क्या कहा है, आप ऐसा नियम बनाओ जिसमें क्या हो, आरक्षण कितना परसेंट हो, पचास परसेंट। क्लियर है कि नहीं? ठीक। अब हमारे यहाँ पर स्टेट गवर्नमेंट अभी ओबीसीज का आरक्षण सत्ताईस परसेंट करने का जो सोच रही है, थोड़ा सा क्या हुआ है, झटका लगा है इस फरमान को। क्लियर। थोड़ा सा डिबेटेबल टॉपिक है अभी और ये काफ़ी लंबे समय तक चलने वाला है। सीधा सीधा तो ये नहीं पूछेगा, बट हाँ आरक्षण से संबंधित ऐसे आ सकता है आपको, रिजर्वेशन से संबंधित ऐसे आ सकता है। क्लियर है कि नहीं? तो उस समय आप बताइएगा कि जो नीडी वर्ग है उसके लिए रिजर्वेशन कितना ज़रूरी है, और ऐसा वर्ग जो नीडी नहीं है वो चाहे तो अपने रिजर्वेशन का फ़ायदा ना ले, ताकि कोई ऐसा व्यक्ति जो कि सही में नीडी हो उसको रिजर्वेशन मिले। तो इस थीम के साथ ऐसे लिखेंगे तो अच्छा नंबर आपको मिलेगा। चलिए अब नेक्स्ट क्या है, तो छत्तीसगढ़ की सुप्रसिद्ध लोक गायिका लता खापर्डे जी, इनका क्या हो गया, डेथ हो गया। ठीक है, तो फोक सिंगर थी, बहुत फेमस थी। ठीक है, गोदना करके एक सांस्कृतिक मंच था, इनसे जुड़ी रही।
तो मुख्यमंत्री जी ने भी शोक संदेश में कहा कि छत्तीसगढ़ को काफ़ी क्षति पहुंची है इनके डेथ से। क्लियर। तो फोक आर्ट एंड कल्चर जो उसको प्रमोट करने के लिए उन्होंने बहुत काम किया। तो दाऊ राम रामचंद्र देशमुख जो थे, क्लियर है, आपको पता होगा इकहत्तर में चंदैनी गोंदा स्टैब्लिश किए थे, स्थापित किए थे। तो उस समय खापर्डे जी लगभग छः सात साल की ही थी और वो एक बाल कलाकार के, चाइल्ड आर्टिस्ट के रूप में क्या हुई, उससे जुड़ गई, अपने करियर को शुरू किया वहाँ से। इसके बाद खुमान लाल साव जी, इनका जो चंदैनी गोंदा था उसमें इन्होंने गायन भी किया, सिंगिंग की और क्या किया, अभिनय भी किया। हबीब तनवीर जी का जो नया थिएटर था, क्लियर है कि नहीं, इसके माध्यम से जर्मनी गई, रशिया गई। ठीक, तो आप सोचो छत्तीसगढ़ की जो लोक कला है, यहाँ का जो लोकल आर्ट एंड कल्चर है, उसको कहाँ कहाँ नहीं इन्होंने क्या किया, पहुँचाया। इसके बाद पीपली लाइफ जो एक मूवी आई थी उसमें भी इन्होंने क्या किया था, एक्टिंग की थी। ठीक, तो बेसिकली ऐसा ना एक क्वेश्चन दो हज़ार सत्रह में आया था, सूरज भाई खांडे, तो पूछा था कि निम्न में से कौन फेमस गायिका है करके। ठीक है, भरथरी के नाम से पूछा था, वो भरथरी गाती थी, आंसर सूरज भाई खांडे लिया था। तो चार पांच नाम देके इनका नाम भी दे देगा और बोलेगा इनमें से कौन बहुत फेमस फोक सिंगर है करके, तो आप लता खापर्डे जी का नाम जो है उसको टिक कर सकते हैं। चलिए अब आज के लिए लास्ट टॉपिक, तो स्वच्छ भारत मिशन ग्रामीण में अच्छे काम, उत्कृष्ट काम करने के लिए छत्तीसगढ़ को फोर नेशनल अवार्ड्स मिले हैं। तो पहला ही ये प्री का क्वेश्चन बन जाएगा, कितने नेशनल अवार्ड्स मिले हैं करके। ठीक है, तो जल शक्ति मिनिस्ट्री जो है, मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ति, उसमें एक विभाग है ड्रिंकिंग वाटर एंड सैनिटेशन, पेयजल एवं स्वच्छता। क्लियर है। अब इन लोगों ने क्या किया है, स्वच्छ सर्वेक्षण या स्वच्छता सर्वेक्षण ग्रामीण, और उसमें ईस्ट जोन में छत्तीसगढ़ को ज़बरदस्त प्रदर्शन या परफॉर्मेंस देने के लिए क्या किया गया है, फर्स्ट प्लेस मिला है। राज्य में ईस्ट जोन में छत्तीसगढ़ फर्स्ट आया है। क्लियर है। अगर जिलों की बात करें तो ईस्ट जोन में दुर्ग सेकंड नंबर पर आया है और बालोद आया है थर्ड। तो दुर्ग से ही दो हज़ार बारह में बालोद बना था, तो दुर्ग से कैसे आगे हो जाएगा बालोद, तो दुर्ग जो है वो सेकंड, बालोद थर्ड। तो जिला में सेकंड दुर्ग, थर्ड बालोद, राज्यों में फर्स्ट छत्तीसगढ़। क्लियर है कि नहीं। अब सेंट्रल जोन में जब देखा गया दीवालों पर ओ डी एफ प्लस लिखवाना, इसकी भी प्रतियोगिता हुई, तो उसमें छत्तीसगढ़ को थर्ड प्राइज मिला है। तो ईस्ट जोन में सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन के लिए छत्तीसगढ़ को फर्स्ट मिला, ओ डी एफ प्लस लिखवाने में सेंट्रल जोन में छत्तीसगढ़ को क्या मिला है, थर्ड मिला है। क्लियर है। और ईस्ट जोन में डिस्ट्रिक्ट्स में दुर्ग सेकंड है, बालोद थर्ड है। तो ये सब अपने आप में प्री का क्वेश्चन है।
ठीक है, कि ईस्ट जोन में छत्तीसगढ़ का क्या रैंकिंग रहा, डिस्ट्रिक्ट्स में दुर्ग का, बालोद का क्या रैंकिंग रहा, ओ डी एफ प्लस दीवार में लिखवाने में सेंट्रल जोन में छत्तीसगढ़ का क्या रैंकिंग रहा। ठीक है, अब दो अक्टूबर जो है इस दिन क्या मनाया जाता है? स्वच्छ भारत दिवस। तो आपको पता होना चाहिए गांधी जयंती तो है ही दो अक्टूबर, स्वच्छ भारत दिवस। तो ये सीधा प्री का क्वेश्चन बन सकता है, स्वच्छ भारत दिवस कब मनाया जाता है? तो सेकेंड ऑफ अक्टूबर। तो हमारी जो नई राष्ट्रपति हैं द्रौपदी मुर्मू जी, वो क्या करेंगी? तो नई दिल्ली में जो विज्ञान भवन है उसमें दो अक्टूबर के दिन समारोह आयोजित होगा, उसमें पुरस्कार देंगी। ये जो प्राइजेस हैं इनको क्या करेंगी? डिस्ट्रीब्यूट करने का काम करेंगी। तो अपने जो चीफ मिनिस्टर जी हैं भूपेश बघेल जी, इन पुरस्कारों के लिए स्वच्छ भारत मिशन ग्रामीण जो है, जो छत्तीसगढ़ में चल रहा है, उसकी टीम को क्या की है? बधाई दी है, कॉन्ग्रेचुलेट किया है। क्लियर है कि नहीं? तो थोड़ा सा प्री टाइप का ज़्यादा है ये, आपको सीधा सीधा प्री में जो मैंने फैक्ट्स बताया वो पूछ सकता है। क्लियर? चलिए, तो इस वीडियो को एंड करने से पहले क्या करते हैं, तो क्वेश्चंस को देख लेते हैं। तो पहला क्वेश्चन क्या है? International grand master chess tournament जो है इसका आयोजन कहाँ किया जा रहा है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। नेक्स्ट, मुख्यमंत्री श्री भूपेश बघेल राज्य के किस तारीख को समर्थन मूल्य पर धान खरीदी किए जाने की घोषणा की है? तो इसको भी आप देख सकते हैं, बता सकते हैं। और छत्तीसगढ़ के किस जिले में पुलिस द्वारा खाकी के रंग स्कूल के संग कार्यक्रम को golden book of world record में शामिल किया गया है? तो डिस्ट्रिक्ट बताना है। और लास्ट क्वेश्चन क्या है, तो किस अभियान के तहत राज्य में मूंग, उड़द, अरहर इसकी खरीदी की जाएगी? इसको मैं डिटेल में आप लोग को समझाया हूँ। चलिए, तो इस वीडियो को यहीं पर एंड कर देते हैं। ठीक है, तो आप लोग से रिक्वेस्ट करता हूं कि ये जो क्वेश्चंस मैंने दिए हैं इसको प्लीज़ क्या करिए, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। ठीक, चलिए, तो आप सभी से मिलूंगा मैं मेरे अगले वीडियो में। तब तक के लिए thank you and take care.